किताब है जब अपनी जमानी में था और अपने तब तो ताज पर बैठ गया तो तब उसने इस किताब को लिखा एक दिन जब सुलेमान बाद्शा जो है वह अपने खेतों में जाता है तो उसकी नजर शिलोमियत पर पड़ती है शिलोमियत जो है यह एक भेड़ बक्रिगा च चुका हुए है मेरे चेहरे के उपर वो हुसन नहीं है मैं तो बेड़ बक्रिगा धूब में जो है वो चराती हूँ और मैं धूब की जली हूई हूँ वो कहती है कि मैं बहुत मेहनत करने वाली इस लड़की हूँ जो अपनी खुमसूर्थी के उपर धियान नहीं देती है लेकिन सुलिमान बादशा ने जब उसको पहली नजर में खेतों के अंदर बेड़ बक्रिगा चराते देखा तो उसको जो है वो उससे महबत हुई है व उसने चाहा कि मैं इसको अपने महर के अंदर लेकर जाओं और इसको अपनी मलका बनाओं लेकिन इससे पहले कि उसने ये इराता दिया वो उस गरीब उस चरवाई के पास जो है शलोबियत के पास बादशा बनकर नहीं किया बसके उसने क्या दिया अपना बेस बदला और च ताकि एक चर्वाही अपने चर्वाहे को देखे क्या कभी भी कोई चर्वाही जो है वो बाठ्शया को अधि उस नजर से देख सकती उस चाहत में जिसमें वो चाहता है इसलिए बाठ्शया सुलिमान ने क्या किया वो उसके लिए चरवाहा बन गया ताके मेरा उसका लेवल एक हो ताके मेरी महब्बत में कोई कमी न रह जाए ताके वो कुछ सोचेंगए मेरी महब्बत के लावा लेकिन उसने उस चरवाही से बहुत महब्ब दी लेकिन एक दिन सुलिमान बाद्शाओ उसको अपने महल में ले गया उसके लिए उसने पाल की बनाई पाल की किया कि जो एक बहुत सारे उसने जो है वो जराफ़े और बहुत सारे जानवर लगाए ताकि उसका बहुत अच्छी से जो वो इस्तकबाल करके उसको महां पढ़ ले जाए नेकिन उसको नहीं पताया के मैं चरवाह नहीं बादशा हूँ शलोमिय से नहीं चान्ती कि सुलेमान बादशा मेरा चरवाह है वो सुलेमान बादशाग्ों एक अजनभी आदमी की सूरत में देकती है वो उसकी महपत को जो है वो रिजट कर देती है वो कहती है कि मुझे इसकी महबत नहीं चाहिए है क्योंके मैं अपनी महबत अपने चरवाये को देद चुकी हुई हूँ अब सुर्मान बादशाह इस बात को आगे लेके चलता हूँ पुझ नहीं चाहता कि मैं एक बादशा बनकर उसके साथ अपनी चाहत का इजहार करूँ बनके वो उसके साथ उस चरुआए की महबद से बड़तर दिखाना चाहता है लेकि शलूमियत जो है वो अपने चरुआए की महबद का ही दम बढ़ती है सुलिमान बादशा ने उससे कहा उससे कहने लगा कि देख मेरी शलूमियत ऐए मेरी स्याव पाम ऐए मेरी जमीला ऐए मेरी प्यारी तेरे लिए मैंने पाल्की बनाई है तेरे लिए मैंने बहुंसी लोंडिया यहां पर खड़ी कर दी है जो तेरे लिए हर वक्त त्यारी में देख मैंने अपने महा का हर उक्सूरत मकाम तेरे लिए रख दिया है और मैं अपनी महपत तुझ पर फेलाता हूँ अपनी महपत का जण्डा तेरे उपर जो है वो फिलाता हूँ क्या तू मेरी महपत को पबूल करती है लेकिन शलोमियत ने क्या कहा शिलोमियत उसको देखती है सुलिमान को वो उसकी तमास और अथाईश और अराईश को देखती है सुलिमान बाद्शा ने कहा ग्यार भी आयत में हमने पड़ा है सुलिमान बाद्शा ने कहा कि देख मैंने तेरे लिए सोने के तौक बना लिये है सोने के तौक का मतलब यदि कि मैंने तेरे लिए हार बना लिया है सोने का जिवरात तेरे लिए सोने के बना लिये है और देख वेले उसके अंतों जो है वो फूल जड़ती है जब उसने फूलों की बात को सुना तब वो कहने लगी देखने लगी कि ये जिवरात जो पूलों से साथ जड़े हुए हैं उससे सुलिमान से कहने लगी कि मैं तो इनको कुछ भी नहीं चाहती मेरा पहबूब जो है वो एन जन्दी के अधुरस्तान में मैंजी के फूलों का कुछ है ये सोने के फूल और ये जेवरात मेरे लिए क्या है हलेलुया शलूमियत की महबत देखे कि उसने जो है वो तॉप के फूलों को रेजेक्ट कर दिया सोने के आजकल की बैंद आजकल की शलोंयत ऐसी कभी भी ओपर जई नहीं करें लेकिन शलोंहें बाथशा की तमांतार ओपर को चर्वाहिं को उसने कहा कि वह तो महती के फूलों का घुच्छा है मैं तो उसकी महबत में अपने हाँ को लिए हुए हूँ कि फूल मेरे लिए कुछ नहीं है शनौबियत ने कहा है कि वो एंजदी के अंगूरस्तान का मेदी के फूलों का खुच्छा है एंजदी के पहले हम देखें कि कि एंजदी है क्या यरुसलों जो इसराइल का एक शहर है उसके इलाका की मगर्वी साइट पर एंजदी का बाग है जैसे कर सम्मिनी का बाग है इसी तरह एंजदी का भी एक बाग है जिसके अंदर बहुत सारे मेदी के फूल लगे हुए हैं चिसकी खुश्वू बहुत ज्यादा है और वही पर उसके किनारे पर डेंट सी है बहराइपुर दार है जो इसराइल में से भोकर गुजरता है वहां पर मच्छेरे जो हैं वो मच्छियां पकड़ती है लेकिन जब हवा चलती है तो उन मैदी के फूलों की खुश्वू जो है वह उस पूरे गार्डन को पूरे बाग को जो है वह में का रेती है उस समंदर के उपर मजूद जो जितने भी चरवाइं हैं उसकी भीते भीने खुश्वू लेते हैं वह चरवाओं की बदम से जो बदबू आकी है लेकिन जैसे ही वो उस एन जती के बाग के पास जाते हैं तो वहाँ पर उनके चेहरों को उपर एक मैदी के फूलों की खुश्वू और उनके बदम से भी खुश्वू आना शुरू हो जाती है अब वहाँ पर आज भी वो एन जती का बाग इसराइल की अंदर मजूद है लोग वहाँ पर विजट करने के लिए जाते हैं वो एक सैर का बन चुकी हुई है तो देखें के सुलिमान बाद्शा के दोर के अंदर भी शुलोमियत उसका जिकर करती है के मेरा महभूब एन जती के अंगुरस्तान में मैदी के फूलों का उच्छा है मैदी हम जानते हैं मैदी जो है आज कल वेलके शुरू से लेकर आज तक जो है वो खवरतीन का एक बहुत खूबसूरत सहंगार है इसके बगएर वो समझती है कि उनकी त्यारी मुकमल नहीं हुई है उसकी खुश्बू जो है वो उनको जो है वो मसरूर करती है जब वो अपने हाथों पर अपने बाज़ों के उपर मैदी लगाती है तो उसकी खुश्बू उनको अच्छी लगती है उसके पास जो बैठे हुए लोग भी होते हैं वो भी उस मैदी की खुश्बू से जो है वो बहुत ज्यादा मसरूर होते है अब मैदी के जो पोता है ये इंडिया में और इस्राइल में और मिसर के अंदर असरत के साथ पाया जाता है इस्राइल के अंदर तो इसके बाग है और इसकी खुश्बू बहुत प्यारी है और अर्बी में इसको हैना कहा जाता है और महदी कहा जाता है उर्दू की अंदर लेकिन अबरादी ज़़ार में इसको कफूर कहा जाता है कफूर का मतलब खुदा का फजल बाइबल मकदस गस्रों बजलात की किताब में ये शलूमियत और सुलिमान जो है इनकी महबत जो हमें मसी की और कलीसिया की महबत के साथ जया है वो साबिट करती है कि सुलिमान हमारा मसी है वो हमारा चर्वाहा है वो हमारा खुदा है और शलॉमियत की कलिसिया जिस दो उसने अपने कून से खरीद लिया है वो उसकी महबत का कितना कदम भरती है शलॉमियत अबाय गल्मकदस में साबित करती है कि वो अपने महबू को दुनिया की खुदा भी बनाई हुई हर नेचर के साथ साबित कर रही है कि आज वो कहती है कि वो तो मेहती के फूलों का गुच्छा है क्या कलीशिया अपने यसुल मसी को कहती है कि मेरा यसुल नाजरी जो मेरे लिए सलीप पर चड़ गया उसका बलेट मेरे लिए बहाया गया उसको मेरे लिए हकीर और बर्दूत और मरते गामनाप और रंज का आर्ष ना बना वो मेरे लिए जो है वो सब कुछ सह गया मेरा महभूब मेरा चर्वाहाँ मेरा खुदामन वो मेरे लिए सब कुछ सह गया इवन दोस्त कि वो मेरे लिए कपर में उतारा गया उसके बदन के उपर इतने कोड़े लगे उसके चेरे के उपर इतने ज्यादा जफ़म आ गये कि उसके चेरे के उपर कोई गुस्नों जमादा रहा कि कोई उसका मुश्ताथ हो उसने मुझे सवारने के लिए उसने मुझसे अपनी महबत को साबित करने के लिए वो कबर में उतर गया क्या कलीसिया अपनी महबत शुनोमियत की तरह शो करती है शुनोमियत क्याती है कि मेरे बतन से मेरे महबूब की खुश्बू आती है और आज कलीसिया भी बोलना थोले वो कहें कि मेरे महभूब यसु के बलेट की खुश्बू आज मेरे उपर है हालेलुया हमारे मांकलीसिया अगयसु की दुनान है जिसने हमारी महवद के अंदर अपनी जान कुर्वान की है क्या उसके बलेट की खुश्बू हमारे अंदर है हमारे यसु का प्लेट जो है वो मैंदी के पूलों के गुच्छों की तरह अपनी अंदर खुश्बू रखता है जब आप उसको अपनी रूप आप अपनी उसको बदन के उपर अपनी पूरी बोटी के उपर लगाएंगे तो जिस तरह मैंदी के पूलों की खुश्बू आती है आपके बदन से भी आपके महबूब यसु को बैसी ही कुश्बू आएगी वो आप से कहेगा एए मेरी प्यारी एए मेरी जमीला एए मेरी कुन खरीती मेरी कलीसिया देख मैंने तेरे लिए आसमान पर एक निया शहर बना लिया है देख मैंने तेरे लिए पाल की तियार किया है जिसके आगे वरिष्टे कड़े होंगे वो तेरा इस तकबाल करेंगे देख मैंने आसमान पर भी तेरे लिए बाग बना दिये है वहां पर भी तु मेरे साथ अवराब करने वाली है क्या अविस लेबल पर है शनौतियत की तरा क्या हमारा मेहबूब हो रिए मैधी के फूलों का बूच्छा है हमारा मेहबूब तु आज जिन्दा हो गया वो हमारा उख़र बन गया आज उसकी कबर हमारे लिए खाली है ताके उसकी शनौमिय तकलीस या उसकी दुलहन जो है वो शर्मिता ना हो कि उसका मेभूत तो मर गया खाली चीज किसी को पसंद नहीं आती है क्या बैक किसी को खाली पसंद है क्या आपको अपनी पॉकेट खाली पसंद है क्या आपको अपना कीचर खाली पसंद है क्या आपको अपना धर खाली पसंद है क्या आपको अपने जहन के अदर इलंग की कमीग जो है वो खाली पसंद है लेकिन हमारा पकर येसु नासरी उसकी कबर खाली है हालेलुया हमें यह पसंद है कि हमारे महभूब की गबरखानी है और वह हमारे लिए इच्छी उठा है कलीसिया उसकी दुल्हन होश में आ जाए कि मेरा महभूब महजी के फूलों का गुच्छा रहे जैसे पत्रस के अंदर उसकी खुश्बू आ गई पत्रस ने अपने मसीग का इनकार किया ताक जब हम इसी तरह नूमीनेटिर थे जब कलीसिया मसी को पूरे तोर पर नहीं न जानती पत्रस की तरह ताब उसको लुका मिले तो वो तीन बार उसका इड़कार करने से बास ने की आती है बेशक वो खुदा के साथ महबत करता बेशक वो खुदा से तलीब पा रहा और तलीम यास्ता भी हुआ उसके साथ-साथ चला उसने उससे सारे तज़र्बे सीचे लेकिन अपड़े महबूब की महबत शुनौमियत जैसे नहीं दिखाई अभी तक उसमें उसकी खुआ नहीं थी महती के फूलों के गुच्छों के जिस तरह खुआ हो आती है पत्रस में अभी तक वो खुश्मूर नहीं है उसकी महबत देखे कि वो ऐसी महबत दिखा रहा है कि सबसे पहले कबर पर जाने वाला शक्स भी शमाओन ही है यह सुभा की दुआ सिर्फ बेहनों के लिए नहीं है कि बेहने सुभ सुवेरा बशारत का काम करने जानी है बंकि हर उस शक्स के लिए यह वाला काम जरूरी है मसीख की महबत दिखाना जिसके अंदर मसीख की खुश्बू है जिसके अंदर मसीख के महधी के पूलों के उच्छों माली खुश्बू है उसके बल्लाट की उसकी अर्दा चाहे वो छाप है जिस तरह मेहदी के टैक्टू हमारे हाथों मेर बासुमों पे आते हैं इसी तरह अपने उपर मसी के लगू के जो है वो ठपे लगा ले और दिखाएं वालूस रसूल की तरह कहें कि मैं मसी की महपत और उसके जखमा को अपने उपर लिए हुए चाहता हूँ क्योंकि मैं अब मैं न रहा बलके मसी मुझ में जिन्दा है वो अपने बतन सी अपनी हर बास से मसी की खुश्बों को जाहिर कर रहा है पत्रस अभी तक ने ही कर पाया है पत्रस कबर फे खाली कबर के उपर जाने वाला पहला शब्स बिशारत का काम देने वाला तूटा हुआ है मसी की महपत में लेकिन अपी तक वो महपत नहीं है जिसकी खुश्बों उसके महभूब को मसरूर कर सके उसके महभूब को जब रहत दे सके जब उसका महभूब तीसे रोजमुर्दों में से जी उठा तो वो भाजा कबर पर गया है लेकिन अपनी महपत वैसी नहीं दिखा सका जैसी शलूमियत ने दिखाई है आज अगर हमारी जिद्गी के अदर खुदा का कलाम असर नहीं करता हमारी फिद्गी में कवाही नहीं पैदा कर रहा तो समझ ले कि आज भी हम अपने मैंदी के मूलों के गुछों वाला मसी अपने अंदर नहीं रखते है उसकी खुश्वू अपने अंदर नहीं रखते हैं क्योंकि हमने उसकी खुश्वू नहीं अपने अंदर ली पत्रस की तरह बलकि उसके साथ साथ चल रहें जरूर है लेकिन खुदा कहता है वो अपनी कलीसिया से कहता है कि मुझे ऐसी महबत की जरूरत नहीं है मुझे अपनी पहली सी महबब दिखा वो जो सुलिमान ने अपनी शलोमिया के साथ अपनी पहली सी महबब दिखाई मुझे वो महबब दिखा लेकिन हम वो महबब नहीं दिखाबाते है मेरे यसु नाजरी ने महां से कहा है मकाश्वा में वो उन से कहता है कि ना तू गरम है ना तू ठटा है बलकि नीम गरम हालत में है मैं तुझे जंद अपने मूँ में से निकाल फैकने वाला हूँ क्या आप चाते हैं कि आपका महभूब आपको मूँ से निकाल कर फैक दे अपनी हजूरी से बेदफल कर दे अगर ऐसा नहीं चाहते हैं तो अपनी अंदर उसकी खुश्बू ले ले जैसे परफ्यूम की खुश्बू हम लेते हैं ना जब किसी ने बहुत स्ट्रॉंट की संदा परफ्यूम लगाया हो तो पास से गुश्रें तो साथ वाले लोग भी जो है ना आँखें से घूम जाती सर घूम जाता है कहते हैं बहुत खतरनाग खुश्बू है आपकी अंदर भी ऐची खुश्बू होनी चाहिए आप जहां से भी खुश्रें लोग बोले कि ये मसीख के परफ्यूम ये मसीख की शनौमियर ये मसीख की तुलहर है और उसकी खुश्बू देखो हर जगा से जो है वो नजर आ रही है हलेलुया हम मसीख की सलीव की बातों के अंदर शामिल जरूर होते हैं लेकिन उसको लेते नहीं अपने अंदर क्या आपके अंदर कभी भी हलचल पैदा हुई मसीख की मसलूमियत की क्या आज भी आपके यसु ने कभर का सीना जो है वो भाड दिया है और आपके लिए इस कभर में से निकल कर आपके सामने आप कड़ा हुआ है तो आपका दिल अभी तक जो है वो भुजा ही हुआ है क्या आपको भी अंदर ऐसे करंट लगा कि मेरा मसी मेरे लिए जी उठा है सिर्व अच्छे कपड़ी और जूतिया आडिस्टर के दिन देखकर हमारा दिल खुशी से भरता है वो चेहरे के उपर शादमानी आनी लेकिन मसी के जी उठने की शादमानी नहीं है इसी लिए आप में वो खुश्मू नहीं है पत्रस की तर तो तम उस से इकरार करवाया वो उसकी वहाद का जुए फुशा था पहने चुका है वह उसकी महद का जॉए वो अपने अंदर गहरे तोर पर उसकी खुश्चभू को ले चुका हुआ है आप मत्रस की आखों में उसकी रूप में उसकी जान में उसकी महबब अपने मसी के लिए है तो मसी ने भी जब उसको देखा तो मर्ट जी उटने के बाद यसु मसी ने उससे इक्राब करवाया कि ऐ पत्रस क्या तु मुझसे महबद करता है देखे एक बंदा एकला में खुदा कहता है कि खुदामन यसु मसी यहन्ना से महबद करता था लेकिन पत्रस यसु से महबद करता था एक शख्स जो यसु से महबद करता है उससे की महबब में फिर उसका महबूब उससे पूछे कि क्या तू मुझसे महबब करता है तो अंदर से दिल को कैसे घचका लगता है कि मैंने तो इसको अपनी महबब का हर तरह का कान दिखाया मैंने तो इसकी महबब में वो सिपाई का कान काड़ दिया मैंने इसकी महबद में तलवार ठाली मैंने इसकी महबद में अपना बिजनस छोड़ दिया मैंने इसकी महबद में अपने बच्चे अपने बीवी अपना घर सब कुछ छोड़ दिया और आज मुझे से पूछ रहा है मेरा महभूब कि क्या तो मुझे से महववत करता है यहां पर आके बंदा हिल जाता है लेकिन कलीसिया नहीं हिल रही अगर हिलती अगर इनमें मसीद की कुश्मू होती महती के पर इनकी अंदर आती कहां चलती और इनकी कुश्मू नजर आती कलीसिया यहां पर बहुत दुन्या के अंदर बली हुई है तो उनका महवूव जब आ जाता लेकिन ना आने की वज़ा के हमें खुश्मू नहीं है हमें उसके बलेट की जो है धारा नसर नहीं आती है हमें रहे हैं अपने उपर लेबल लगाई हुए है कि हम मसीद हैं और हमार है वो मसरूर नहीं कर रही है वो आपसे खुश नहीं है खुश करना है तो अपने अंदर उस महवब को पैदा कर उज़े शनूमियत ने पैदा दी है उसने अपने चरवाहे के लिए वो महवब रखी और उसने भूल की बात उसने का मेरा महवूव तो मुझे के भूलों का अगर सुलिमान ने उसको जिस जिस चीज का भी लालत तो उसने उस हर चीज के साथ अपने महवूव को है उसके साथ जो है वो श्वी में ले लिया क्या आप हर बात में अपने महवूव को साबित करते हो पत्रस से जब कहा यसुने कि क्या तू मुझे से महवव करता है तो उसने बड़ी मसूवियं से कहा कि खुदा मन तू जानता है जब तीन बार इस बार का इकरार हुआ जब खुदा ने देखा कि अब इसकी महववव की खुश्बू मेरे पास पहुंची है तो उसने कहा मेरी वो दुलान है जिसकी आज मैंने खुश्बू ली है मेरा जी उठना आज पर फाइदा नहीं हुआ मेरी आज कबर खाली है क्योंकि इस रूख की खुश्बू ने मेरे सख्मों के उपर मरख लगा दी है आज मैं आसमान पर जाओंगा तो ये मेरा फखर है के नीचे मेरी दुलान है जिसके अंदर से मेरी खुश्बू आ रही है जिसके ओपर मैंने अपने महदी के टैटू अपने बलेट के लगा दिये है अब ये मेरे नाम से चरलाएगी और बोलेगी जब ये सु मेरा आसमान पर गया तो पत्रस की महबद देखे के अब उसका पसीना जो है वो जब गिरता है तो लोग उससे शिफापा देगी हालेलुया ये है महत्रस ये है आपकी खुश्बू आपके पसीने में आपकी मसी की खुश्बू होगी तो बिमार यह जाएगी तकलीव के जाएगी और अगलीस भागेगा तब जब आपके अंदर पत्रस की जैसी खुश्बू मसी के लिए हो जाएगी ये महत्त जब आपके अंदर आजाएगी ना तो आप समझ ले के आप उस असमानी बादिशाही के बारस हो जाएगी जो आपका महभूब दिन रात आपके लिए बना रहा है ताके आप उसमें आकर उसके साथ अराव रहे मर्यब मत्त लीदी की महबद देखे उसमें साथ बद रुखे थी जब साथ बद रुखे निकल गए ना तो पिर येस्जू की ऐसी दिवादी होई कि येस्जू की कबर को एक पाल के लिए बिली छोड रही है येस्जू मसी के जिन्दा होने पर वो बागतालों से पूँचती है क्या तुमने मेरे येस्जू को देखा उसको जब उसके येस्जू का वाद दीना के ये मर्या को फोरण पहचान गे या मेरे रबूटी कि ये मुखबत हमारे जिस्जू की में लशकर निकाना तो हम पलड कर अपनी महबत वह बली शोड नहीं करते हैं जो हमारा महबूब हमारे अंदर देखना चाहता है क्यों कि हमारी महबत का वह लेवल नहीं है वो महबत जो सुल्मान ने शनौमिय के लिए की है जो शनौमियत ने अपने चबाहे के लिए की है जो येसू ने आप के लिए दिखाए लेकिन अबी तक हम लोगों के कमी है कि हम उस महबत को नहीं दिखा आ पा रहे इसलिए हमारा मेभूब हमारे पास नहीं आपा रहा वो कह रहा है कि मैंने गबर को खाली कर दिया मैंने तेरे लिए सब कुछ सह लिया है मैं तेरे लिए अपुशाद लेकर खड़ा हूँ मेरी दुलान, मेरी पियारी मेरे लिए अपनी खुश्वू को साहिर कर मेरे लिए अपनी महबवत दिखा ताके मैं ये वनी पुशाद तुझे पहनाओ और तेरे जितने भी गुना है वो बरफ की तरह करकर तुझे अपने उन मकामों में ले जाओ जो मैंने तेरे लिए तियार कर दिये है हालेलुया बड़ाई वहवानी अपनी उस महबवत को अपने खुदा के साहिर कर दे अपने आपको फुट दो शख्षों की जना पर रख कर दे के जिसमें चमाउप फरीसी ने खुदा का खाना किया आपके महबूव का उसने भी महबवत दिखाई लेकिन एक औरत आई सारा इतर उसकी पाउं के ओपर उंडेर दिया और अपने बालों से उसके पाउं मौleşे आप बताएं महबवत किसकी जियादा है किसकी महबवत खुदाने महपूब ने जया है वो बोलने पर मझमूर किया कुछस दिखाने में मझमूर किया क्या समाउन फोरी मुहवद ने हमारी महवद की जैसी जैसी जिसमें खाने बड़े अच्छे बनाते अपने सुधावन के लिए काम बड़े बड़े अच्छे करते अपने उंदों आपने अंदर वह कुश्बूझ ले रखते ह हम केहते किसे हैं के हमारा महबूम महदी के फूलों का घुच्छा है अगर आप कहेंगे ना तो आपको सॉते हुए भी हातों की महदी आपके जोए व Ó अंदर जाती उसकी खुश्व gonna इसी तरह जब आपो सोएंगे तो आपे महबूद की खुश्भू आपो चलेंगे तो आपे महबूद की खुश्भू आपो जो है वो बोलेंगे तो आपके बोलें से भी आपे महबूद की खुश्भू नजर आएगी लेकिन वो लेबल पाने के लिए आपको अपने महबूद की चाहत का दम बढ़ना होगा सब काम छोडने होगे ये बात साथिक करनी होगी कि मैं अपने महबूद की उस कुरवानी के अंदर शामिल हूँ मैं शबहून की तरह हूँ मैं उस पलूस की तरह हूँ मैं उस औरत की तरह हूँ जिसने अपने खुदा के सामने अपने जो है वो इत्वर को पंडेला मैं उसकी जैसी महबद दिखाँगा ताके मेरा महभूब जल्द आ जाए हमारा वहर है हमारा महभूब के उसकी कबर खाली है जब वो अपनी इतनी बड़ी चाहत हमारे लिए दिखा रहा है तो हमें पीछे नहीं रहना है बनके अपने अगर रूख के फलों को पैदा करके उसकी महभद को जाहिर करना है और रूख का फल पहला यही है खोदावन में महभद करते चले जाओ कि अगर हमने महभद नहीं तो बनाके पीतल और चंच चंच हैं 15 वादे करते हम वागति कैंशिव है बचते हैं कभी इसनदर कभी उसन गेत गाते हैं जोश टिखाते हैं लोगों में बड़ा बड़ा पतर जोश दिखा रहे हो और छंच नाती चांच है तुझमें मेरी महबत शाहिर नहीं हो रही है हम क्या कहते हैं पलू सुर्सूल कहता है कि अगर मैं अपना सुछ को कुछ खुद कुर्बान कर दूँ बहुत सारा काम करूँ खुदा के लिए लेकिन महबत ना रखू तो मुझे क्या हासिल अगर मैं अपने महबूब के साथ पुन अराम की जबों में न जास वो तो मेरे काम का मेरे इस जमीन पर आकर जो है तो खुद घीत गाना और धोलक बचाना रखी में बैठना दिखावे वाला क्या अप फाइदा वो तो मुझे से अपनी खुश्बू दिखाना लेना चाहता है अगर हम में अपनी उसकी खुश्बू नहीं है तो समझ ले आप खुदा की बादशाएं के दूर है तुर्द तकलीफ आपकी अंदर है जैसे महदी का रंग काम बढ़ता है और हम कहते हैं इस वे फलाँ की महबद नहीं है इसकी महब बेफाइदा बन जाता है आपकी सिद्गी में क्या हमें मसी का जी उपना बेफाइदा बनाना है अगर आपके दिल में इस बात की चाहत है कि मेरा मसी मेरे लिए ही जी उटा है अब मैं उसकी महबद का दम भरूगा मैं उसके लिए जीओगा मैं उसके लिए मरूगा मैं उस जिन्दा है हालेलुया अब हम गोलेंगे कि उसकी कबर मेरे लिए खाली है वो मेरे लिए कुर्बान हो गया है इसलिए मैं क्यों ना नाचू हूँ क्यों ना गाउद की तरह गाउँ क्यों ना उसकी महफ़त का दंबर हूँ सास बचाऊँ गीत गाउँ रूब है काउँ ताके वो मुझसे खुश हो जाए हालेलुया अपने महफ़त के गुच्छों वाला जो आपका महफ़ूब है फूलों से भरा हुआ तस्ता है उसको जिन्दगी में ले और उसकी खुश्चों को अपने अंदर सारे और उस रंग को कोई उतार ने ना पाए आपकी महफ़ी का रंग कोई उतार ने ना पाए जो आपका मसी यसू आपके उपर रख कर गया है और उसकी महफ़ी का रंग उसका बलेड है उसको अपने उपर ले और अपनी रूहों को बचाए और उसकी बादिशाही में ताकिल होकर उसके साथ खूब आस्मानी मकामों की सेर करे और उसमें राहत माए हालेलुया आए हम अपनी आँखों को बंद करेंगे और अपने उसकुदावत खुदा की शुट